galvanometer से ammeter और voltmeter कैसे बनाया जाता है, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, आपको समझाऊंगा एकदम सिंपल तरीके से कि किस तरीके से galvanometer से ammeter और voltmeter बनाया जाता है, किस तरीके से शंट रेजिस्टेंस लगाया जाता है, किसमें सीरीज में, किसमें पैरेलल में और क्यों। तो जल्दी से शुरू करते हैं। Voltmeter, voltmeter एक आपका डिवाइस है जो आपका पोटेंशियल डिफरेंस कैलकुलेट करता है और जिसको किसी भी सर्किट में पैरेलल में लगाया जाता है। तो इसका मतलब कि वो जो galvanometer है वो आपका पैरेलल में लगा हुआ है। अब अगर वो पैरेलल में लगा हुआ है तो एक रेजिस्टेंस आर है और ऊपर में voltmeter है। अपन क्या चाहते हैं कि जब भी अपन ammeter या voltmeter किसी सर्किट में लगाएं तो सर्किट में कोई चेंज ना आए, क्योंकि अगर सर्किट में चेंज आ गया तो फिर तो सर्किट पूरी नहीं हो गई आपके voltmeter ammeter लगाने से, तो ये तो नालायक हो गए। ऐसा voltmeter और ऐसा ammeter जो सर्किट को ही चेंज कर दे तो वो तो नालायक हो गए। अपन को क्या चाहिए कि भैया एक ऐसा voltmeter हो जो सर्किट में कोई चेंज ना लाए और जो ओरिजिनल सर्किट है उसी का पोटेंशियल डिफरेंस नाप भी दे, है कि नहीं। तो लायक voltmeter और लायक ammeter बनाने हैं galvanometer से। तो क्या करें, तो सबसे पहले देखते हैं voltmeter को। तो voltmeter में अगर आप देखोगे तो voltmeter पैरेलल में कनेक्टेड है। अब आपको मालूम है पैरेलल में करंट बढ़ जाता है, दो रास्ते हो गए ना, करंट आ रहा था भाई, दो रास्ते, एक आर रेजिस्टेंस वाला और एक voltmeter वाला, तो अब दोनों में से कहीं पर बटेगा। अपन क्या चाहते हैं कि मैक्सिमम 99% करंट कहां से चल जाए, रेजिस्टेंस से, तभी तो कोई चेंज नहीं आएगा। थोड़ा बहुत चेंज आएगा, थोड़ा बहुत तो प्रैक्टिकली चेंज आता ही है, क्योंकि थोड़ा बहुत करंट तो voltmeter लेगा ही। बट अपन चाहते हैं कि वो चेंज इतना कम हो, इतना कम हो कि अपन को फर्क नहीं पड़े, है कि नहीं। वैसे ही अपन क्या चाहते हैं कि मैक्सिमम करंट आपका रेजिस्टेंस से चल जाए, voltmeter से एकदम कम जाए। इसका मतलब क्या, आप एक बात बताओ, जब भी पैरेलल में अगर कनेक्टेड है, करंट आ रहा है, तो करंट ज्यादा कहां से जाएगा, जहां रेजिस्टेंस कम हो। अगर रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा है तो वहां नहीं जाना चाहेगा। खुद सोचो, दो रास्ते हैं, एक में आपका स्वागत किया जा रहा है फूल फूल के और फूल डाल डाल के, और एक जगह ऐसे बंदूक लेके खड़े हैं लोग, आ देखो उड़ा देंगे। कहाँ जाना पसंद करोगे? या अल्टीन एंड अनलेस आप पागल ना हो, ठीक है, आप you know आप जहां पर आपका स्वागत किया जा रहा है वहां पर जाओगे। तो वैसे ही जहां रेजिस्टेंस कम है वहां करंट को इजीली फ्लो करने के लिए दिया जा रहा है, जहां रेजिस्टेंस ज्यादा है वहां उसको रोक दिया जा रहा है। तो अपन चाहते हैं कि जो अपन ने ऊपर में voltmeter लगाया है उसका रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा हो ताकि वहां से करंट एकदम कम जाए। तो इसीलिए जब भी voltmeter बनाना होता है galvanometer से, तो अपन क्या करते हैं, galvanometer में एक रेजिस्टेंस लगा देते हैं जिसको बोलते हैं शंट रेजिस्टेंस, और ये रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा होता है, दस हजार ओम, एक हजार ohm, depending on on the range, कितने रेंज का आपको voltmeter बनाना है। तो क्या होता है, सीरीज में आपने लगा दिया एक galvanometer के सीरीज में आपने एक शंट रेजिस्टेंस बना लगा दिया और ये बन गया voltmeter.
सीरीज में क्यों लगाया? क्योंकि अपन चाहते थे उसका जो नेट रेजिस्टेंस है वो बहुत ज्यादा हो। सीरीज में ही रेजिस्टेंस ज्यादा होता है, पैरेलल में कम होता है, इसलिए सीरीज में लगाया और बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस लगाया। बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस क्यों लगाया? क्योंकि अपन चाहते थे कि voltmeter से करंट सबसे कम से कम जाए। तो इतना सिंपल है, एक galvanometer में एक शंट रेजिस्टेंस सीरीज में लगा दो, बन गया voltmeter. अब उसको जहां पर नापना है वहां पर लगा दो, तो उसके हिसाब से वो रीडिंग आपको कैलकुलेट करके दे देगा। Now coming to the next thing, that is ammeter. अब ammeter को सीरीज में लगाया जाता है। अब अपन चाहते हैं कि सीरीज में लगा हुआ है तो कोई चेंज ना आए, कोई चेंज ना आए, कब आए, कब कोई चेंज नहीं आएगा? जब उसके अक्रॉस कोई पोटेंशियल डिफरेंस ना हो। इसका मतलब जब उसके अक्रॉस रेजिस्टेंस एकदम कम से कम हो। इसीलिए galvanometer में पैरेलल में एक रेजिस्टेंस लगा दिया जाता है, और पैरेलल में अगर आप रेजिस्टेंस लगा दोगे तो पैरेलल में अगर आप रेजिस्टेंस लगाओगे तो पैरेलल में जो आर इक्विवेलेंट आएगा उसका पूरे का, वो उससे भी कम आएगा, जो रेजिस्टेंस है उससे भी कम आता है। ये बात पता है ना, सीरीज में आर इक्विवेलेंट सबसे बड़ी वैल्यू से भी बड़ा होता है और पैरेलल में आर इक्विवेलेंट सबसे छोटी वैल्यू से भी छोटा होता है। तो इस कारण से galvanometer में पैरेलल में अगर आपने एक शंट रेजिस्टेंस लगा दिया, वो भी कम रेजिस्टेंस का, तो वो आपका पूरा क्या बन जाएगा, ammeter. बात समझ में आ रही है क्या? तो इस तरीके से galvanometer से ammeter और voltmeter बनाए जाते हैं। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो, ताकि मैं भी आपके लिए एक दिन में बहुत सारे ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट्स के वीडियो बना सकूं। और इसमें आप अपना शंट रेजिस्टेंस का कॉन्सेप्ट लगाओ या फिर आपके galvanometer का magnetic effect of electric current का कॉन्सेप्ट मुझे नहीं मालूम, लेकिन सब्सक्राइब बटन दब जाना चाहिए। ठीक है, और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा अपने सारे दोस्तों के साथ। तो तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय।